राजस्थान में होने वाले विधानसभा चुनाव की रणनीति को लेकर दिल्ली में आज बड़ी बैठक होने जा रही है। राहुल गांधी और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के नेतृत्व में होने वाली इस बैठक में राजस्थान के 30 वरिष्ठ कांग्रेसी नेताओं को दिल्ली बुलाया गया है। प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा, प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा और Sachin Pilot सहित सभी वरिष्ठ नेता दिल्ली पहुँच गए हैं। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत भी इस महत्वपूर्ण बैठक में शामिल होंगे। हालाँकि पिछले दिनों गहलोत के दोनों पैरों के अंगूठों में फ्रैक्चर हो गया था, ऐसे में वे दिल्ली नहीं जा सके। गहलोत वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए इस बैठक से जुड़ेंगे। राजस्थान के साथ इसी साल मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ में भी विधानसभा चुनाव होने हैं। लोकसभा चुनाव से पहले तीन अन्य राज्यों में भी चुनाव होंगे, इसलिए बारी बारी से सभी राज्यों की चुनावी रणनीतियों पर मंथन किया जा रहा है। पिछले दो दिनों में अन्य राज्यों की चुनावी रणनीति पर चर्चा हो चुकी और अब राजस्थान की बारी आई है। चुनावी रणनीति के तहत कुछ नेताओं को अलग से जिम्मेदारी दी जा सकती है। अशोक गहलोत इस बैठक में महँगाई राहत कैंप और जन कल्याणकारी योजनाओं के कारण प्रदेश में पार्टी के प्रति बने सकारात्मक माहौल के बारे में जानकारी दे सकते हैं। राजस्थान के लिहाज से यह बैठक काफी अहम मानी जा रही है। राजस्थान प्रदेश कांग्रेस में पिछले कुछ सालों से अंदरूनी कलह चल रही है। खासतौर पर अशोक गहलोत और Sachin Pilot के बीच मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर जंग जारी है। तीन साल पहले Sachin Pilot बगावती तेवर अपना चुके, उन दिनों गहलोत सरकार संकट में आ गई थी। उस घटना के बाद पायलट लगातार गहलोत और उनके समर्थकों के निशाने पर रहे। पिछले तीन साल में दोनों पक्षों की ओर से दर्जनों बार तीखे बयान दिए गए। नकारा, निकम्मा और गद्दार जैसे शब्दों का इस्तेमाल किया गया। पायलट अपनी ही पार्टी के खिलाफ अनशन कर चुके हैं और रैली भी निकाल चुके हैं। पायलट के आर पार के मूड को देखते हुए अब कांग्रेस आलाकमान सुलह के प्रयास में जुटा है। ऐसा इसलिए क्योंकि गहलोत पायलट के बीच ऐसे ही जंग जारी रही तो आने वाले चुनावों में पार्टी को बड़ा नुकसान भुगतना पड़ सकता है। दिल्ली की बैठक इस विवाद की वजह से भी अहम मानी जा रही है। प्रदेश के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के साथ कांग्रेस के प्रदेशाध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा, प्रदेश प्रभारी सुखजिंदर सिंह रंधावा शामिल हैं। कैबिनेट मंत्री शकुंतला रावत, लालचंद कटारिया, प्रताप सिंह खाचरियावास, बीडी कल्ला भी इस फहरिस्त में हैं। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर सीपी जोशी, पूर्व केंद्रीय मंत्री भंवर जितेंद्र सिंह, मोहन प्रकाश, धीरज गुर्जर, रघुवीर मीणा को भी बुलाया गया है। रामेश्वर डूडी, हरीश चौधरी, Sachin Pilot, ममता भूपेश, परसादी लाल मीणा, रघु शर्मा के साथ तीनों सह प्रभारी अमृता धवन, काजी निजामुद्दीन और वीरेंद्र सिंह को बैठक में शामिल होने के लिए दिल्ली बुलाया गया है। गहलोत वर्चुअली जुड़ेंगे जबकि अन्य नेता दिल्ली पहुँच रहे।